जब आप आएंगे फगवारा में तो आपको हर चके बिल जाएगे साइस एट सेज एल पी यू और जब फगवारा के अंदर आप पहुचेगे तो यह विशाल गेट एल पी यू का आपको दिख जाएगा तो यहां पर है एक beautiful institute of hotel management और खास बात यह उषके साथ attached एक five star hotel तो हम अंदर चलते आपको और बताते क्योंकि हमने ले लिए special permission आईए घबराई अबत lovely professional university के school of hotel management के बारे मैंने बहुत कुछ सुना है seven floors of institute, eight floor five star hotel, bakeries, confectioneries और तो और faculty और staff दुनिया भर से including students from all over the world, इसके इलावा एक aviation lab, मैं तो बहुत excited हूँ देखने के लिए कि हाँ पर क्या-क्या होता है यह lovely professional university का school of hotel management entrance, oh and a welcome committee, good morning, good morning, thank you, thank you, how nice सबसे पहले हम मिले LPU school of hotel management के उस student से और उनने हमें बताया कि यहाँ पर हो क्या रहा है मेरा नाम यशिका शर्मा है, मैं LPU school of hotel management से VSC hotel management करी हूँ, इस course की duration 3 years है Welcome to a new hotel, जैसा की आप देख रहे हैं, पहले साथ level is for the classrooms and the 8th floor is for the hotel, in which we are having a 24 rooms bed जैसा की a medical college के साथ एक hospital attached होता है, ऐस ही हमारे school of hotel management के साथ, एक hotel attached है, and I think it's a brilliant idea यार सर्विस का पहला दन first year में बड़ा याद आता है, जिस दिन सालवे रात में उठाई सारी प्लेट्स तूड़ लेए है, मुझे पूरा प्राक्रिकल खड़ा रहना पड़ा, reception desk के पीछे, phone call attend करते यार बकरी सबसे बढ़िया यार जो भी Unterstüt फूछ थंड़ नब कर्दwynud। थंड़रा जहों खड़ खड़े यह खो़गर, काना खो न्मास्तिया उठाहा है मेरे इसाब से सबसे जुरूरी पार्ट जो होता है हो फोटेल मैनेजमेंट चेनिय का वो होता है किचन मेरे चारे चार थे का रहे है बाज एक बेकरी और एक कन्फेक्षिटरी यहां पर खाना पीना सब कुछ अपको सिखाया जाता है यहां पर आपको कस्टमर की सर्वेस के लिए खाना पीना वग्यरा सब सिखा जाता है तो अच्छा वंडर्फुल आइडिया वंडर्फुल प्लेस और ऐसे किच्छन बहुत हैं यहां पर छे किच्छन हैं तोटल खुब सारे स्टुडेंट्स शेफ्स टेंड कर रहे हैं अक्ल चलते चलते बीनी बीनी खुष्बू मुझे अनोच शर्मा जी के पास लिए अनोच क्या हो रहा है यहां पर बीए सी होटल मैनेजमेंट के लावा वी हाव बेए कुलिनेरी आर्ट्स, आप आप एक पूरे एक्राफ के इंटिरियर को सिमिलेट किया गया है एवीएशन ट्रेरिंग देने के लिए आए दिखाता हूं तो पहले मैं उसको बोला यार पाटी ओरी है I'm having a blast फिर मैंने बोला यृर रियल बॉम या फिर उसका नाम जैक था मैंने बोला हाई जैक उसलिए पकड़ लिया ओ थैंक्यू सो माँच थैंक्यू तो अगर आप सोच तो अगर अगर है तो अगर है तो जैक जो था ना बड़ा पिकार टाइप का अधी था है तो कैते है तो प्रूफ पुटिंग इस इदी इटिंग तो फाइनली खाना अब देवल पर आचुका है और हमें और इंचिज के बार में बताने के लिए Dr. Sandeep who is the deputy dean of LPU, Dr. Nafis who is the dean of the school of hotel management and of course, Dr. Aman Mittal who is the vice president of LPU, सब कुछ ठीक बुलाना मैंने, बहुर तंचिंदी बहुर तंचिंदी, बहुर तंचिंदी, तो सब स्कूल कब आपका institute कब शुरू हुआ और कितने students है आपके पासर और हमनी courses दी ओफर? We started in 2007 and as of now we have around 1200 students, we are offering 8 programs in hospitality and tourism, plus we are having PhD also in both of the students. तो मतलब शुरू से लेके PhD तक all courses. और आपका ये जो उपर hotel है, this 5-star hotel that is part of the school of hotel management, this is fascinating. How did this idea come about? इसक्वार मुष्य कुछ पता है? This idea came, Amun sir also agreed to that, when a medical college can have a hospital, why don't a hotel management college should have a hotel? So that's the idea, to give the hands-on experience and the real pressure of the hotel to the rest of the students. And कितना benefit है, say Dr. Mithil? I think the whole idea is to give the practical learning and जो ये बहुस्पितल वाला example दिया है, that's the belief. We want people to practice what they learn in the classrooms and the hotel is providing that thing and you stayed there and you know that how well it is. Oh my god, it's absolutely fantastic and दाहल बहुत जादा अछिया है. Thank you sir. So now going forward, if I look at a student in your school, what qualities are you that you want to imbibe? Sir, from day one we want them to believe that they are a hotelier now rather than becoming a hotelier after three years. So that is the main quality we want to imbibe from day one. Second is the thorough professionalism and the technical skills which is very much required to grow in the industry. In this time, I have seen all the things here, absolute professionalism, खाना is the final test and खाना बहुत ही शान्दार है. Thank you sir. Thanks sir. I wish we have all the time to discuss these recipes. They are superb. They are Bengali recipes out of the practical. I was going to say that he is a Bengali influencer. Bengali, yes. So there is a Bengali platter. Right sir. So let's see, a little bit of our table here. We have a lot of food. We have a lot of food. Thank you all and I hope you have enjoyed it. School of Hotel Management, Lovely Professional University, Bhagwada, Punjab. See you soon.